नमश्कर आप सबका हुमारे चैनल ग्यानद ट्रेजर पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मा काली को गुडल का फूल क्यूं पसंद है देखिए गुडल का फूल तो हम चड़ाते हैं उनको सबको पता है कि पसंद है और क्यूं पसंद है उसके फायदे क्या होते हैं यह हम आपको इस वीडियों बताने जा रहा है देखिए देवी को गुडल का फूल जो लाल रंका और पांच पत्ती वाला होता है उसको चाहने की पीछी का कारण क्या है देखिए लाल जो रंग है वो शक्ति का प्रदिनेद्ट्व करता है माता श शक्ति की प्रदीक है पांच पंखड़ी पंच तक्त्व का प्रदीक होता है और साथ गुडल का फूल प्रित्वी तक्त्व प्रदान होने के कारण उसमें आकर्षन शक्ति आकर्षन जो शक्ति है वो अधिक होती है फूल को चणाने की मानेत्या की पीज़े रहस्य यह है क शक्ति का आकर्षन आप की तरफ हो यानि देवी का आकर्षन आपकी तरफ हो मयरला आपके मनकामना पुर्ण हो गुडहल के फूल का प्रियोग पुजापाथ के साथ ही तंत्रसाधना में भी किया जाता है। पूजा पार्ट में इसका मस्थ बहुत खास माना गया है मा दुर्गा और काली के साथ मा लक्षमी को भी ये फूल अतिप्रिये माना गया है शुक्रवार को इस फूल को मा लक्षमी को अपित करने से उनके किरपा प्राप्त होती है तो उपाए भी हम आपको बता देते हैं गुडल के फूल के अन बहुत सार उपाए है जैसे गुडल का यदि आदा फुला खील हो आदा फुला जो खिला हुआ हो उसको दोपहर के समय तोड़ कर इसे माता काली को अरपित करें इसके बाद उस फूल को पसाद के तौर पर यदि आप उस व्यक्ति को खिला देते हैं जिस पर नकरात्मा पुर्जा का प्रभाव दिख रहा हो तो उसके लिए काफी फाइदे मन्द होगा तो गुडल का फूल जो बहुत लाबकारी ऐसे भी माना गया है स्वास्त की साबसे भी लोग इसे खाते तो भी काफी लाबकारी होता है तो मैं यह कहूँगा कि हर शुकरवार को एक गुडल का फूल माता लक्ष्मी को परपित कीजिए और देखें फिर कमाल क्या होता है बस ध्यान रखिये के गुडल का जो फूल है वो लाल रंग का हो और गुडल के फूल के साथ माता को आप एक मिश्री का भोग भी लगा दीजिएगा तो और अच्छा होगा गुडल की एक कली भी प्रसाद के तौपर माता के सामने रखेंगे तो और अच्छा रहेगा आप मुझा समाप्त होने पर मिश्री का प्रसाद स्वेम गरहन करें और गुड़ल की जो कली है वो आप पिजोई या धन के अस्थान पर रखते हैं इसे आपके धन में हमेशा बरक्त होती रहेगी वैसे आप चाहें तो मिश्री के साथ गुड़ल भी प्रसाद के तोर पर अपगरेंड कर सकते हैं तो यह बस उपाय है यह आप करके देखें गुड़ल के फूल का बड़ा सायता होगा और और भी एक दो उपाय हैं जो हम आपको अपने दूसरे चैनल श्रीमधूम्रेमेडिस पर एक ही साथ बता देंगे तो धन्यवाद आप कोई भी स्पीच्चल और श्रीवागो.com या ओमजा.com से प्राप्त कर सकते हैं जैन्यून अथेंटिक लैप सेटिफाइट और साथ में मंत्रित भी यदिया आप चाहें गन्यवाद